कि आये बच्चों जानते हैं कि एक मानाव नेत्र यानि कि हुमन आई के कौन-कौन से हिस्से होते हैं और उन सब के फंक्शन क्या होते हैं तो अगर एक ओर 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 वियू हमें लेना है आख का तो इसमें सबसे पहले उपरी पलक होती है जिसे टॉप लिट कहा जाता है फिर ब बैक कलर के स्पॉर्ट के चारतरफ जो जिससे आख का कलर डिपाइन होता है उसे हम आइरिस या परिनालिका कहते हैं ओके अब इसके चारत इसके ऊपर आइरिस के ऊपर एक बहुत ही महीन एक पारदर्शी जिल्ली यानिक ट्रांस्पेरेंट मेंब्रेन होती है जिसम और यह जो वाइट पोर्शन है हमारी आँक का इसको हम इसकलेरा या द्रड़ पटल कहते हैं बच्चों और यहां पर हमारी आँक के बिल्कुल कौर्दर में बच्चों यहां पर जहां अशुरू नलिका या टियर डक्ट होते हैं जिनसे की आंसू बनते हैं अब अगर आप इसकी अनाटामी देखें तो आप देखेंगे यहां पर यह पूरा आँक है जिसका साइड वियू में आपको दिखा रहा हूं इस साइड वियू में सबसे पहले है बच्चों आपका इसकलेरा क्या होता है बच्चों इसे द्रड़ पटल भी कहते हैं यह आपारदर्शी होत आप प्रोटेक्शन करना उसके बाद आप देखेंगे बच्चों यहां पर यह वाला हिस्सा जो की इमेज में आपको ब्लू कलर से दिखाए गया इसे आईरिस कहा जाता है बच्चों आईरिस आइरिस का क्या होता है बच्चों यह डार्क मस्कुलर डायाफ्राम होता है या है नेत्रतारा है ठिक है उसके singers को कंट्रॉल करता है आईरिस यहां हरी 예क कलर को कहते हैं तरह का मेलनिन पिगमेंट का ही कटिगरिया उसके बाद बात करते हैं बेच्चों कौर्णिया कौर्णिया में आप देखेंगे बच्छों एक पतली सीroe पारदर्शी जिली आप यहाँ पर देख रहे होंगे यह जिसा यही नेटरदान में ऐकसर डान किया जाता है तो कौर्णिया का क्या काम होता एक ट्रांस्पेरेंट और स्पेरिकल मेम्रेन है गोल बिल्कुल गोल होती है बच्चों के लाइट जो एंटर करती है हमारी आखों में जब हम किसी चीज को देखते हैं तो तक राकर हमारी आखों तक जो लाइट पहुंचती है है रिफ्लेक्ट होकर वो यही से एंट्री करेगी हमारी आख में अब बात करते हैं बच्चों इस ब्लैक स्पॉट की इसे हम प्यूपिल या आख की पुतली भी कहते हैं बच्चों तो यह जो पुतली होती चोटा सा होल होता है आईरिस में बेसिकली और यह हमारी आख के लैंस यह लैंस यह कॉन्वेक्स लैंस होता है बच्चों यानि कि उत्तर लैंस होता है ट्रांस्पेरेंट होता है बहुत सौफ्ट होता है और इसके साथ साथ यह प्रोटीन से मिलकर बना होता है कई तरह की प्रोटीन इसमें पाई जाती है अब बात करते हैं बच्चों सिल लेंस का जो साइज होता है उसे भी यह चेंज कर सकती है यानि कि जब मतलब अंधेरे में जब आप किसी वस्तु को देखते हैं तो आप चाहते हैं कि आख की आख में जादा से जादा प्रकाश जाए तो यह स्लियरी मसल्स क्या करेंगी बच्छों खीज देंगी लैंस को जिस लेंस का यह छोटा होना यह सिलियरी मसल्स का काम होता है उसके बाद बात करते बच्छों कंज का सब्सक्राइब कर तो कि इसके बाद बात करते बच्छों आप कंजक्टीविटा को अगला जो भाग है बच्चों हमारी आख का उसे कहते हैं बच्चों कंजंक्टिवा इसमें क्या होता है बच्चों यह हमारी आख को नम रखती है लुब्रिकेट रखती है यानि कि तरह से लुब्रिकेशन प्रवाइट कराती जिससे और आंकों की रक्षा होती है इसी से बच्छो आशु बनते हैं आशु में जो चिपचिपा पन होता है वो ऐग इसी की वज़े से होता है अब यह क्या करती है बच्छों हमारी जो आईलेट्स होती यानि की जो पलके मिवें इनके इस चिपचिपी एक तरह की और जो हमारी अगला हिस्सा है बच्छो कंजंग्टिवा यह कहां होता आई यह देखते हैं से यह देखें यहां पर यह एक परत होती है बच्छो चिपचिपी परत जो हमारी आख के चार तरफ पाई जाती है ओके इसी से आशु बनते और आशु में जो चिपचिपा पन होता है वह इसी की वज़े से होता है तो इसका काम होता है आख को नम रखना मॉइस्ट रखना ठीक है लुब्रिकेट लुब्रिकेशन प्रोवाइट करना आख को ठीक है जिससे कि हम आई दोनों तो यहें आक फाली जो है वह जो एक ब्लैक वाला पोर्शण है आककर चाहिए वायट वाला पोर्शन दोनों को यही आपका जो है प्रोटेक्ष्ण प्रॉएड कराती तो हमारी आई के अंदर की तरव भी यह पाय जाता है उसके बाद बात करते हैं बच्चो विटेरस हुमोर की विटेरस हुमोर क्या है बच्चो एक तरह का यह लिक्विड है इसे आप कांच द्रव भी कहते हैं या कांच जैसा तरल भी कहते हैं यह तरह का लिक्विड होता है बच्चो जो कह पाए जाता है लेंस और रेटीना के बीच में पाए जाता है उसके बाद रेटीनल ब्लड वैसल्स यानि कि वह नसे या वह वाहिकाई जिन में से आख में जो है आप लाइव देख सकते हैं फ्लो आफ ब्लड तो अगर आप माइक्रोस्कोप से देखेंगे आपको तो इसमें कि आख पर इमेज बनती है तो यह आप्टिक नर्व इन फाउम ऑफ इलेक्ट्रिकल सिगनल ठीक है वैदुत संकेतों की तरह इन सिगनल को हमारे माइंड यानि की ब्रेन तक पहुंचाती है जहां पर हम उस इमेज को सही देख पाते हैं तो आप्टिक नर्व जो होती है इमेज है प्रतिविंभ है वो इसी पर बनता है बच्चो याद रखना इसमें होते हैं बच्चो कॉंस और रॉट्स यह दो बहुत ही महत्वपूर्ण बच्चो चीजे हैं जो की रेटीना में पाए जाती है याद रखना यह लाइट सेंसिटी होते हैं यानि की प्रकाश के प्रति समेदाइं शील होते हैं ओके अब यही यहां पर जब इमेज बनती है तो यही हमारी इमेज जो है मस्तिश्क की मदद से हम देख पाते हैं सही तरीके से इनमें जो रॉड होती हैं बचो यह क्या करती है रॉड जो है बच्चो अमाउंट ओफ लाइट को डिटेक्ट करती यह डिम लाइट के लिए बहुत ज्यादा सेंसिटीव होती है याद रखने नहीं कि डिम लाइट में अगर आपको यह प्रतिभिम देखना चाहते हैं तो तो आपके आख की रेटिना में पाए जाने वाले रॉट्स आपकी मदद करेंगा जबकि कॉंज यह होते हैं बच्चो यह कलर डिटेक्ट करते हैं बच्चो और क्लियारिटी से आपको इमेज दिखाते हैं को जो होते हैं बच्चो यह स्ट्रॉंग लाइट के अगेंस पन्सकेतों में परिवर्ति करते हैं और उन्हें मस्तिक्ष तक आप्टिक नर्व की मदद से पहुँचाया जाता है अब बात करने मच्चो ब्लाइन डिसपॉट की तो ब्लाइन डिस्पॉट जहां पर सारी आप्टिक नर्व बच्चो एक ऑपटिक डिस्क यारिकि नेत्र रिसेप्टर्स जो होते हैं जिने हम रॉड और कॉंस भी कहते हैं बच्चो उनकी कमी होती है तो इस स्थान पर अगर प्रतिभीम बनेगा तो हमें वो दिखाई नहीं देगा जब किसके ठीक उलट जो होता है बच्चो इसके जो ठीक उलट होता है येलो स्पार्ट जिसे बनता है याद रखना बच्चो ठीक है बहुत शार्प बनेगा डिटेल सेंट्रल विजन इसमें देखने को मिलता है ठीक है आपको यह याद रखना और इसमें कॉंस जो थे बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं कॉंस यह भी याद रखिएगा अब बात करते हैं कि प्रतिभीम कैसे बनता है आख पर देखे जब प्रतिभीम बनता है तो क्या होता है क्योंकि हमारा लेंस कॉन्वेक्स है हमारा लेंस कैसा है बच्चों कॉन्वेक्स लेंस है तो कॉन्वेक्स लेंस में हमेशा याद रखना इमेज हमेशा रियल बनेगी को के और inverted बनेगी इन वर्टिड जब भी र्याएल इमेज बनती है तो इनवेट याने कि उल्टी बनती है तीक है और कहा बनेगी रेटीना पर बनेगी तो रेटीना पर बनिये ऊल्टी जो रॉट्स और कॉन्स की मदद से इनको मस्तिक्ष तक इलेक्रिक सिगनल की फॉर्म में भेजा जाता है जहां पर हमें इसका सीधा प्रतिभीम दिखाई देता है ठीक है तो बच्चो मुझे अमीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आये तो इसे लाइ के लिए एक कोर्स लाँच किया हुआ है जिसे आप हमारी डाउनलोड करके देख सकते हैं उससे जॉइन कीजिए और रेल्वी की त्यारी को मजबूत बनाईए थैंक्यों वेरी मच्च